Hello students, I am Roshni from Enlightening Yourself. Students, आज आपको मैं पिछले साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रही हूँ। ये था 2020 का। तो इसमें देखो बेटा, ये सेट जो आ रखा है ये टू सेट है, थर्टी वन फोर टू लिख रखा है इसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे ये रोल नंबर लिखा हुआ है स्टूडेंट का, ये इंस्ट्रक्शन स्टूडेंट्स को गिवन होती है क्वेश्चन पेपर पे, ध्यान से पढ़नी चाहिए। इसके बाद ये साइंस का है, थ्री आवर्स आपको टाइमिंग होता है और एट्टी मार्क्स का आता है टोटल पेपर, ठीक है स्टूडेंट्स। सो ये जो इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन होती है वही सेम इंस्ट्रक्शंस हिंदी में भी गिवन होती है। और जो क्वेश्चंस अब इस बार CBSE ने क्या किए, एक साइड में सारे क्वेश्चंस हिंदी में डाल दिए और एक साइड पेज पर दूसरे साइड में सारे क्वेश्चंस इंग्लिश में रखे हुए थे। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, ठीक है। इसके आंसर मैं एक बार शीट में भी भेज दूँगी आपको आगे, और कुछ आंसर्स मैं यहाँ पे भी करवा दूँगी। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which oil should be chosen for cooking to remain healthy. देखो हमें स्वस्थ रहने के लिए कौन सा कुकिंग ऑयल चूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पे स्टूडेंट देखो इसका आंसर क्या होना चाहिए, oil containing unsaturated fatty acid, या आप लिख सकते हो कोई भी name of any edible oil का भी नाम लिख सकते हो, जो ऑयल आप खाते हो, ठीक है। So name of any edible oil भी लिख सकते हो, या आप लिख सकते हो oil containing unsaturated fatty acid. क्या है इसका answer, oil containing unsaturated fatty acid. So oil containing unsaturated, unsaturated fatty acid, ठीक है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। देखो स्टूडेंट दूसरा, define the term induced electric current. देखो बेटा इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट जो जनरेटेड होता है या induced in a conductor by changing magnetic field around it. तो दोनों में से आप कोई भी, so the electric current generated, या आप लिख सकते हो the electric current induced in a conductor by changing magnetic field around it. तो मैं बोल के बता रही हूँ, चाहे आप वो सुन लो और उसको लिख भी दिया करो। नेक्स्ट यहाँ पे ये कुछ पैराग्राफ यहाँ पे बता रखा है आपको। अब यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन के अंदर ये पैराग्राफ दे रखा है, इस पैराग्राफ के बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पुट किए हुए हैं। तो इस क्वेश्चन में देखो स्टूडेंट यहाँ पे क्या लिख रखा है, First is the third, अच्छा ये तो हिंदी मीडियम वाला निकला हुआ है, इंग्लिश वाला देख लेते हैं स्टूडेंट हम। यस, तो यहाँ पे देखो ये पैर, देखो एक मिनट स्टूडेंट्स, ये जल्दी जल्दी निकाल दिया मैंने। ये हिंदी मीडियम में था, इस पैराग्राफ को लिख रखा था। यहाँ पे देखो, यहाँ से ये हिंदी मीडियम में पैराग्राफ लिखा हुआ है और इसके बाद यहाँ से ये तो क्वेश्चन स्टार्ट हो गए यहाँ पे। अब थर्ड क्वेश्चन को यहाँ पे इस तरीके से दे, पहले हिंदी में इंग्लिश, फिर हिंदी में, फिर उसके बाद दोबारा ये हिंदी के कुछ ऑप्शंस आ गए, फिर अब इसको इंग्लिश में मिलेगा आपको। ओके, सो यहाँ पे जिसको हिंदी में देखना है वो हिंदी में देख लेना, जिसको इंग्लिश मीडियम है वो इंग्लिश मीडियम देखकर। अब क्वेश्चन यहाँ पे बेटा आंसर डिस्कस करने के आपको पैराग्राफ में कुछ कम से कम चीज़, पूरा पैराग्राफ पढ़ लो, बट यहाँ पे देखो आपको मालूम है स्टेट मेंडलीव पीरियोडिक लॉ, तो जो मेंडलीव का पीरियोडिक लॉ है वही आंसर लिख दो। सो क्या है Mendeleev periodic law? The properties of elements are the periodic function of their atomic masses. अब देखो बी ऑप्शन में क्या पूछ रखा है student, why did Mendeleev leave some gap in the periodic table? क्यों गैप किए थे? To fill with undiscovered element, undiscovered element को फिल करने के लिए वहाँ पे क्या छोड़ दी थी, जगह छोड़ दी थी। फिर सी में देखो बेटा, यहाँ पे सी ऑप्शन में कि यहाँ पे if the letter R was use to represent any of the element, जितने भी पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स हैं उनको मैं आर मान लेती हूँ in the group, then the hydride and oxide of carbon would be respectively be represented. तो उसको क्या रिप्रेजेंट करेंगे? तो यहाँ पे आंसर सी वाला सेकंड ऑप्शन क्या रहेगा बेटा, करेक्ट है। तो वहाँ पे हाइड्रा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ अगर कार्बन को लेके ग्रुप के अंदर हम रिप्रेजेंट करेंगे तो फॉर्मूला क्या बनना चाहिए, तो आर एच फोर, यानी क्या बनना चाहिए, आर को हमारा क्या है, कार्बन है, तो सी एच फोर और दूसरा क्या बनेगा, सी ओ टू। आर को क्या कौन सा एलिमेंट बता दिया बेटा, सी, तो ये फॉर्मूला करेक्ट होगा। डी ऑप्शन में देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या है, आइसोटॉप्स। आइसोटॉप्स कौन से होते हैं बेटा, किसे बोलते हैं हम आइसोटॉप्स? तो यहाँ पे ये फर्स्ट ऑप्शन ही सही है, atoms of the same element with similar chemical properties but different atomic mass. बेटा मैं ये सॉल्व करा रही हूँ, आंसर भी आपको साथ में दे दूंगी बाद में अलग से भी, यहाँ पे भी कुछ आंसर्स मैं बता देती हूँ, वो सुन लो ध्यान से। ओके, तो ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, अब इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन, ये हिंदी मीडियम में आ गया फोर्थ क्वेश्चन, सारे बी सी डी ई। अब उसके बाद देखो उनके आंसर्स, फोर्थ क्वेश्चंस के यहाँ पे ये छोटा सा पैराग्राफ दे रखा है। ओके, इसके बेसिस पे थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चंस आ गए। अब देखो, state two methods of effective plastic waste collection in your school. तो किस तरीके से कलेक्ट कर सकते हैं? सेपरेट बिन्स यूज़ करने चाहिए फॉर प्लास्टिक एंड पेपर के लिए, सेपरेशन ऑफ बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को सेपरेट करके यूज़ रखना चाहिए, या कोई और भी टेक्निक आप लिख सकते हो तरीका।
दूसरा बी देखो क्या है, name any two uses of single use plastic in daily life, जहाँ पे प्लास्टिक आप क्या है सिंगल यूज़ करते हो। तो जैसे packaging of article like water, food, milk, biscuit, तो बिस्कुट को पैक करने के लिए जो प्लास्टिक का जो ऊपर कवरिंग होती है, मिल्क प्रोडक्ट्स के होते हैं, फूड के आइटम्स को पैक करते हैं, तो ये क्या है हम सिंगल यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद उस प्लास्टिक को हम क्या कर देते हैं, थ्रो कर देते हैं। सो, ऐसे डिस्पोजेबल यूटिलिटी आइटम्स हो गए जैसे bowls, tumbler, plates, leaves extra वगैरह। सी देखो बेटा, if we discontinue the use of plastic how can an environment friendly substitute be provided. Substitute क्या प्रोवाइड कर सकते हैं फिर हम, बाय प्रोवाइडिंग जैसे क्लोथ, अगर हम इसको डिसकंटिन्यू कर दें तो प्लास्टिक, तो हम क्या करेंगे सब्सटीट्यूट उसकी जगह पे कौन सा यूज़ करेंगे, प्रोवाइडिंग क्लोथ या जूट या अर्थन पोट्स या हम कह सकते हैं बेटा यूटेंसिल्स, पेपर्स और एनी अदर मटेरियल जो आपको कुछ लगे कि इसकी जगह पे हम ये यूज़ कर सकते हैं, बट ये ज़्यादा बेस्ट है। क्लोथ या जूट के यूज़ कर सकते हो, अर्थन पोट्स यूज़ कर सकते हो, यूटेंसिल्स यूज़ कर सकते हो, पेपर यूज़ कर सकते हैं। डी ऑप्शन क्या है, do you think microbes will work similarly in landfill sites as they work in the laboratory? Yes, इसका आंसर आएगा बेटा यस। अब देखो जस्टिफाई योर आंसर, तो क्या होगा, the action of microbes is tested in the laboratory creating the same condition as in the landfill. जिस तरीके से वर्क किसी, अगर देखो मिट्टी के अंदर जो बैक्टीरिया अगर मान लो काम करते हैं, तो वही बैक्टीरिया अगर उसको लाइब्रेरी में रखो, कहीं पे भी रखो, वो उसी वर्क से उसी तरीके से उसका बॉडी स्ट्रक्चर काम करेगा, उसका एक्शन उस पर वही होगा। ऐसा थोड़ा ना वो अलग तरीके से काम करने लग जाएगा। अगर हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जिस तरीके से काम करता है, हमें कहीं पे भी रखो, हमारे बॉडी के पार्ट्स उसी तरीके से काम करेंगे, या हमको जिस सिचुएशन में रखो हम उसी तरीके से इनहेलिंग एक्सहेलिंग करते रहेंगे। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन देखो स्टूडेंट्स, उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन ये हिंदी मीडियम में आ गया, यहाँ पे फिफ्थ सिक्स्थ यहाँ पे सेवन्थ, ये हिंदी मीडियम में उस पेज पे थे, पेज नंबर एट। आप देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, fertilization is the process of, fertilization कौन सा प्रोसेस होता है बेटा, फ्यूजन ऑफ, बी ऑप्शन क्या है यहाँ पे, फ्यूजन ऑफ, देखो यहाँ पे fusion of nuclei of male and female gamete, उसको हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। सिक्स देखो स्टूडेंट्स, सॉरी यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन देखो क्या बता रखा है कि in the excretory system of human being some substances in the initial filtrate such as glucose, amino acid, salt and water are selectively reabsorbed in. तो ये सारे कहाँ होगा, कौन सा एक्सक्रेटरी सिस्टम का पार्ट है, ये नेफ्रॉन है बेटा। What is the correct answer, nephron. मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रही क्योंकि अगर हम डिटेल करेंगे तो फिर क्वेश्चन छूट जाएंगे। दूसरा इसका एक और दे रखा है ऑप्शन में, सूडोपोडिया क्या होते हैं, सभी को पता है सूडोपोडिया क्या होता है। तो देखो स्टूडेंट्स सूडोपोडिया क्या है, यहाँ पे भी कौन सा करेक्शन आंसर क्या है, बी ऑप्शन करेक्ट है। तो फॉल्स फीट, develop in some unicellular organisms. जैसे मैंने आंख बंद करके जैसे ये अमीबा बना दिया, ओके, तो ये जो है ना, ये प्रोजेक्शन जो बाहर की तरफ आ रही है, ये क्या है? सूडोपोडिया बोलते हैं हम इसको। और नेफ्रॉन क्या है बेटा, कि जो एक्सक्रीटरी सिस्टम में, मेन एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या होता है? किडनी। और किडनी की जो यूनिट है, मेन यूनिट है एक्सक्रीशन में जो हेल्प करती है, वो क्या हो गया? नेफ्रॉन। सो नेफ्रॉन का एग्जाम में डायग्राम भी आ जाता है, it is also very important. Next question देखो students, question number seventh, which of the following statement is correct about the human circulatory system? Human circulatory system के बारे में देखो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ये सी। सी क्या है बेटा? Valves in ensure that the blood does not flow backs. देखो इसमें हार्ट के जो, यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे ये हार्ट का डायग्राम हो गया स्टूडेंट्स, रफली बना रही हूँ, ये फोर चैम्बर्स हो गए। सो वो नीचे वाले कौन से होते हैं? वेंट्रिकल्स, और ऊपर वाले कौन से होते हैं? एट्रियम। तो ये राइट साइड है इसलिए राइट हो गया, और ये लेफ्ट साइड इसलिए लेफ्ट हो गया। तो इन दोनों के बीच में क्या होते हैं, यहाँ पे वेल्व होती है। तो किस लिए होती है वेल्व? यहाँ ट्राइकस्पिड होती है और यहाँ बाइकस्पिड होती है, ताकि ये बैक फ्लो ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ जाए, लेकिन राइट से लेफ्ट में वापस बैक फ्लो ना हो, तो इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद एट्थ देखो, पहले ये इस पेज पर एट्थ नाइन्थ सारे हिंदी मीडियम के मिलेंगे, उसके बाद फिर ये साइंस इंग्लिश में आएंगे आपको। Which of the following is statement is not true about the nuclear energy generation in a nuclear reactor? तो ये स्टूडेंट्स यहाँ पे ये क्वेश्चन रॉन्ग आया हुआ था, इसका ग्रेस मार्क मिला था, ठीक है। सो द न्यूक्लियस, सॉरी ये वाला नहीं था ग्रेस मार्क वाला, वो दूसरा क्वेश्चन था, बाय मिस्टेक बोल दिया मैंने। सो यहाँ पे क्या है, बी ऑप्शन करेक्ट है, सो नॉट ट्रू। तो यहाँ पे क्या है, the nucleus of an uranium is bombarded with high energy neutrons, ये इसका करेक्ट आंसर है, बी ऑप्शन। और यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, बी में ए पार्ट और दे रखा है, the biggest source of energy on the earth surface is biomass, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर नाइन स्टूडेंट, यहाँ पे नाइन्थ में क्या आएगा आंसर आपका, वन ओम। तो यहाँ पे आपको वैल्यू दे रखी है बेटा, फाइव रेजिस्टेंस, फाइव रजिस्टर्स है, हर एक की वैल्यू कितनी दे रखी है, वन बाई फाइव ओम दे रखी है। तो maximum resistance can be obtain by connecting them. तो कितना आप इसको कनेक्ट करके देख सकते हो कि कितनी मैक्सिमम आएगी। तो आंसर क्या आएगा स्टूडेंट्स, मैक्सिमम वन ओम आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, the resistance of a resistor is reduced to half of its initial value. So in doing so, if other parameters of the circuit remain unchanged, the heating effect in the resistor will become, तो क्या होगा उसका हाफ हो जाएगा, ये आपको पता ही है। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, फिर टेन इलेवन ट्वेल्व ये हिंदी मीडियम में है, और इसको देखो यहाँ पे थर्टीनथ भी हो गया। उसके बाद हम यहाँ से क्वेश्चन नंबर टेंथ, तो यहाँ पे क्या है, सी ऑप्शन करेक्ट आएगा इसमें। Fleming's left, uh, right hand rule में देखो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट बताता है हमें। फ्लेमिंग्स जो राइट हैंड रूल है क्या बताता है students, C option, that is C option में क्या है, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। अब देखो बेटा क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवेंथ में क्या होगा, how much the net primary productivity of a terrestrial ecosystem is eaten and digested by herbivores. तो यहाँ पे कितना आएगा, टेन परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ CBSE में आंसर ये गलत दे रखा था क्वेश्चन ही, तो इसके लिए वन मार्क्स ग्रेस मिला था सभी स्टूडेंट्स को। लेकिन एक चीज़ और रखो बेटा, अगर आपने ये क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं करता तो कई बार CBSE बोल देती है don't give the grace marks if the student have not attempt the question. तो एटलीस्ट अगर आपको उसका आंसर ना भी आए तो आंसर नंबर ट्वेल्व डाल के छोड़ दो उसको खाली, तो बट अटैम्प्ट तो करो, पे अपनी शीट पे आंसर नंबर ट्वेल्व तो डालो। तो यहाँ पे इसमें ये आंसर, ये क्वेश्चन गलत दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन और फोर्टीन क्या दे रखा है यहाँ पे, असर्शन क्या दे रखा है, अ, देखो ए है असर्शन और बी आर क्या है उसका reason. Select the correct answer of this question from the codes A B C and D and given below. Okay, यहाँ से देखो, सो हमें देखना है क्वेश्चन थर्टीन्थ में, तो थर्टीन्थ का क्या है स्टूडेंट्स, ये रिएक्शन दे रखी है M N O two plus H C L, so M N C L two यहाँ पे is an example of redox reaction. ये एग्जाम्पल है रिडॉक्स रिएक्शन, यस ये रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल है। बट आर देखो बेटा, H C L is reduce to C L two, क्या H C L C L two में रिड्यूस हुआ है? नो, एच सी एल जो है सी एल टू में रिड्यूस हुआ है, whereas M N O two is oxidise to M N C L two. M N O two M N C L two में ऑक्सीडाइज हुआ है? नहीं, ऑक्सीडाइज नहीं बल्कि रिड्यूस्ड हुआ है। सो इसलिए रीज़न क्या है फॉल्स और असर्शन क्या है ट्रू। तो ये ऑप्शन देखो कहाँ पे असर्शन ट्रू है रीज़न फॉल है, तो ये देखो ये सी ऑप्शन आएगा इसका आंसर, ठीक है। तो हम यहाँ क्या लगाएंगे सी ऑप्शन कि A is true but R is false. Then question number fourteen Hindi medium में, ये पूरा हिंदी मीडियम का हो गया। उसके बाद यहाँ पे फोर्टीन्थ में, फोर्टीन्थ के बाद देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये मैं आपको शॉर्ट वाले करवा रही हूँ, बड़े वाले क्वेश्चंस आप खुद उसके मैं आंसर शो कर दूंगी आपको। ओके, सो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो, when hydrogen sulphide gas is pass through a blue solution of copper sulphate, क्या बताया स्टूडेंट्स, जब hydrogen sulphide gas is passed through Blue solution blue solution of copper sulphate, the colour of the solution fades and a black precipitate is obtained. Name the type of reaction mention above. तो टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी होगी स्टूडेंट? ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी। क्यों है यहाँ पे कॉपर सल्फेट। दूसरा क्या है, when hydrogen sulphide gas is pass through a blue solution, तो हाइड्रोजन सल्फाइड गैस और दूसरा क्या हो गया, ब्लू कलर। यहाँ पे क्या है स्टूडेंट्स, ब्लू कलर का क्या है, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है। सो, ये कैसी टाइप की रिएक्शन है, name the type of reaction mention above. तो ये कौन से टाइप की रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। दूसरा है why does the colour of the solution fades. यहाँ पे सोल्यूशन का कलर फेड क्यों हुआ है, क्योंकि formation of colourless sulphuric acid in the solution, क्योंकि वहाँ पे क्या हो गया, कलरलेस सल्फ्रिक एसिड। तो बेटा इसकी रिएक्शन को लिख के देखना, एच टू एस प्लस में सी यू एस ओ फोर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है ये hydrogen, H two S hydrogen sulphide plus में C U S O four. तो यहाँ पे देखो हाइड्रोजन ज़्यादा रिएक्टिव है तो इसको इसने क्या कर देगा यहाँ पे डिस्प्लेस। तो यहाँ पे कौन सा वो बन गया बेटा, अ, यहाँ पे ये क्या चीज़ बनी है, एक्सचेंज ऑफ आयंस होंगे। तो यहाँ पे, तो यहाँ पे सल्फ, अ, जो ये कॉपर है डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, exchange of ions. When hydrogen sulphide gas, ये हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है, pass through blue colour copper sulphate solution, the colour of the solution fades and a black precipitate is obtained, black colour का प्रेसिपिटेट। तो यहाँ पे इन दोनों यहाँ पे एक्सचेंज होगा, तो यहाँ पे कौन सी बनेगा प्रोडक्ट में, यहाँ पे सो बनेगा यहाँ पे बेटा formation of colourless sulphuric acid बन जाएगा सोल्यूशन में, क्योंकि ये क्या होगा H two S O four, यहाँ पे सल्फ्रिक एसिड और कॉपर सल्फाइड बनेगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट में क्या बनेगा, प्रोडक्ट आपका बन जाएगा यहाँ पे H two S O four plus में क्या बनेगा, कॉपर सल्फाइड। अब देखो स्टूडेंट यहाँ पे नेक्स्ट है write the chemical name of the black precipitate form. तो ब्लैक जो प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा उसका क्या नाम है, वो होगा कॉपर सल्फाइड। तो कॉपर यहाँ प्रोडक्ट में लिख ही देती हूँ, अगर आपको किसी स्टूडेंट को समझना आएगा तो प्रोडक्ट में यहाँ पे क्या आ जाएगा स्टूडेंट, मैं आगे लिख देती हूँ। यहाँ पे H two S O four plus में सी यू एस, ये प्रोडक्ट आ गया। तो सी ऑप्शन क्या है, जो ब्लैक कलर का सब्सटेंस है वो कॉपर सल्फाइड है। फिर give a balanced chemical equation for the reaction involve. अब इसको रिएक्शन को आप क्या है बैलेंस करके लिख देना, C U S O four plus ये H two S plus C U S O four और आगे क्या हो गया सी यू एस प्लस में H two S O four, ये बैलेंस्ड ही है बेटा। अच्छा दूसरा एक और क्वेश्चन दे रखा है इसमें, यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन हो गया, ये इस तरीके का आपका चैप्टर वन में नेम दे रखा है, डायग्राम है बिल्कुल प्रॉपर बनाया। So name the process depicted in the diagram. तो यहाँ पे कौन सा प्रोसेस दिखा रखा है बेटा, इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर दिखा रहे हैं, ठीक है। दूसरा देखो यहाँ पे क्या है, write the composition of anode and the cathode. यहाँ पे कंपोजिशन लिखनी है, मतलब एनोड और जो आपने कैथोड ले रखी है वो क्या है एक्चुअल में, वो क्या है, कार्बन इलेक्ट्रोड से, या ग्रेफाइट रॉड भी लिख सकते हो। क्या इसका सेकंड बी का ऑप्शन क्या होगा, ग्रेफाइट रॉड भी लिख सकते हो या कार्बन, क्या लिख सकते हो स्टूडेंट्स यहाँ पे, कार्बन इलेक्ट्रोड्स, ओके, या ग्रेफाइट रॉड भी। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट यहाँ पे सी ऑप्शन क्या है, write a balance chemical equation of the reaction take place in this case. तो ऊपर वाले में रिएक्शन कौन सी हुई है स्टूडेंट, ऊपर वाले में हमें मालूम है अच्छे तरीके से कि कौन सी रिएक्शन हुई होगी। तो यहाँ पे देखो क्योंकि ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन है तो यहाँ पे क्या है, वाटर है, वाटर को ब्रेक किया है, कैसे, किसमें, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। अब इसको बैलेंस कर दो स्टूडेंट, यहाँ पे हमने टू लगा दिया हाइड्रोजन के पास, यहाँ पे भी हमने टू लगा दिया, ये बैलेंस हो गई। डी क्या है बेटा, in the reaction does not take place if a few drop of dilute sulphuric acid are not added to the water. Why? क्योंकि प्योर वाटर है वो क्या होता है student, non conductor of electricity. Pure water electricity को कंडक्ट नहीं करता। So electric current is carried out through the acidic solution by ions. So electric current, तो आप इसको कंडक्टिंग बनाने के लिए क्या है, हमने वहाँ पे क्या डाल दिया, एसिड, और हमें मालूम है acids are good conductor of electricity. Next है इसमें, अब देखो students what is the next question. Yes, यहाँ पे देखो ध्यान से, एक कनकेव मिरर है, is use for imaging formation for different positions of an object. Concave mirror यहाँ पे what inference can be drawn about the following when an object is placed at a distance of 10 centimeter from a pole of concave mirror of focal length 15 centimeter. तो यहाँ पे अगर आप इसको देखोगे तो पोजीशन ऑफ द इमेज क्या आनी चाहिए स्टूडेंट्स, अगर आप इसको डायग्राम को बना कर करके देखोगे तो वहाँ पे पोजीशन ऑफ द इमेज आएगी आप behind the mirror. Size of the image क्या बनेगी, मैग्नीफाइड, लार्ज। और हमें मालूम है स्टूडेंट्स यहाँ पे जब आप डायग्राम बनाओगे तो देखना इसकी इरेक्ट इमेज बनेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो ये डायग्राम आप बना के देख लेना। So position of the image क्या आएगी, behind the mirror. B option क्या है, साइज ऑफ द इमेज क्या हो सकती है, मैग्नीफाइड, लार्जर होगी, आप लार्जर भी लिख सकते हो। सी ऑप्शन में क्या आएगा, nature of the image. So यहाँ पे याद रखो, कभी स्टूडेंट सोचते हैं कि कनकेव मिरर में तो ज़्यादातर क्या होता है, रियल एंड इन्वर्टेड, बट यहाँ पे इस ऑप्शन में वर्चुअल और इरेक्ट आएगी। अब ये डिफाइन द टर्म इवोल्यूशन, तो जो टॉपिक आपके कटे हुए हैं उनको करने की ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट्स, ठीक है।
ये देखो क्वेश्चन नंबर एटीन, तो ये मालूम है आपको पिट्यूटरी ग्लैंड है, इनके फंक्शन एक टेबल आपको बना लेना है स्टूडेंट यहाँ पे अच्छे तरीके से। उस टेबल पे क्या करोगे आप इजीली, जैसे ये आपने एक टेबल बना दिया इस तरीके से, इस टेबल के आगे आप इस तरीके से मेंशन कर दोगे कि कौन सा ग्लैंड कहाँ पर क्या कर रहा है। सो पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ की लोकेशन कहाँ है इसकी पिट्यूटरी ग्लैंड की, हमें मालूम है ये ब्रेन में होता है बेटा, ठीक है। इसका फंक्शन क्या होता है, stimulate growth in all organs. ऐसे ही थायराइड ग्लैंड कहाँ होगा, नेक, या आप क्या कह सकते हो लैरिंग्स। इसका फंक्शन क्या है students, regulates metabolism of fats, proteins, carbohydrates. ऐसे ही पैंक्रियाज है, पैंक्रियाज कहाँ होता है, बिलो स्टोमक, या स्टमक के आप पैरेलल में भी बता सकते हो। और ये क्या करता है students, regulate blood sugar. Next देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ क्या बता रखा है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन में दो क्वेश्चन दे रखे हैं और में। सो एक में क्या है, गैल्वनाइजेशन और एलोइंग के बीच में आपको डिफरेंस करना है। What is galvanization and alloying, galvanization और एलोइंग में डिफरेंस। तो देखो स्टूडेंट्स जो गैल्वनाइजेशन होता है उसका क्या है कि उसके ऊपर कोटिंग और a layer of zinc metal on the metal, zinc metal के ऊपर एक कोटिंग होती है। लेकिन यहाँ पे एलॉय में क्या करते हैं, mixing of a metal with a metal और ए नॉन मेटल, मेटल और नॉन मेटल को यहाँ पे मिक्स किया जाता है, मेटल को मेटल के साथ या मेटल और नॉन मेटल को मिक्स किया जाता है। बट वहाँ पे गैल्वनाइजेशन में क्या होगा, coating a layer of zinc metal on the metal. अब देखो गैल्वनाइजेशन क्या है student, not a homogeneous mixture. Galvanization कोई एक होमोजीनियस मिक्सचर नहीं है, लेकिन एलोइंग क्या एक होमोजीनियस मिक्सचर है। अच्छा गैल्वनाइजेशन में देखो students, no change in physical properties of the metals take place. Galvanization में कोई भी Physical प्रॉपर्टीज़ में चेंज नहीं आता, बट यहाँ पे देखो एलोइंग में क्या है, Physical प्रॉपर्टीज़ में चेंज आ जाता है। और जो गैल्वनाइजेशन है स्टूडेंट्स ये क्या करता है, prevents rusting only, prevents rusting only. लेकिन जो एलोइंग है, सो सेम एलॉयज में prevent rusting and also used for other advantage, other advantage के लिए भी हम इसका यूज़ किया जाता है। अब देखो स्टूडेंट पिछली बार ये क्वेश्चन आया था, यहाँ पे स्टूडेंट्स ने मिस्टेक की थी, यहाँ पे क्या एक टेबुलर फॉर्म बनाना था, तो कैसे, ये सोडियम है, तो आप देखो स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान से, ये देखो इस तरीके से यहाँ पे ये सोडियम है, इसको टेबल, टेबल की फॉर्म में बना लेते हैं, लेकिन स्टूडेंट ने ये मिस्टेक की थी यहाँ पे, ठीक है। तो ये टेबल की फॉर्म में बना दिया इसको, और बनाने के बाद इसकी प्रॉपर्टीज़ बतानी थी कि with a metal with cold water और हॉट वाटर, तो यहाँ पे ऊपर लिखो कोल्ड वाटर और दूसरा क्या हो गया हॉट वाटर। तो कोल्ड के साथ इसका यहाँ पे क्या आएगा सोडियम का, तो कोल्ड के साथ सोडियम क्या करेगा बेटा, रिएक्ट वॉयलेंटली और हीट इज इवॉल्व।
रिएक्ट वॉयलेंटली और दूसरा पॉइंट क्या आएगा? हीट इज़ इवॉल्व। बट यहाँ पे हॉट वाटर के साथ आप क्या लिखोगे? रिएक्ट मोर वॉयलेंटली, और आप हीट के साथ क्या लिख सकते हो? मोर हीट इज़ इवॉल्व। ऐसी कैल्शियम का कोल्ड वाटर के साथ क्या होगा? React less violently as compare to sodium के साथ। जैसे देखेंगे तो सोडियम के कंपैरिजन में कैल्शियम क्या लेस वॉयलेंटली कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेगा, लेकिन हॉट वाटर के साथ क्या लिखोगे? React violently with hot water and stick, आपको मालूम है stick to the surface of the metal और float on the surface of the metal water. फिर देखो मैग्नीशियम का कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करता है? No, does not react with cold water. और यहाँ पे हॉट वाटर के साथ क्या करोगे बेटा? React with hot water and ये भी क्या है? फ्लोट करता है on the surface of the water, जैसे कैल्शियम ने किया था। तो ये कुछ स्टूडेंट ने टेबुलर की फॉर्म में नहीं बनाया, इसलिए वहाँ पे उनके मार्क्स कट गए थे। मीन्स टेबल बना के अब स्टूडेंट ने कोल्ड और हॉट वाटर के साथ अलग अलग पॉइंट्स शो नहीं किए, एक जैसे ही पॉइंट ही लिख दिए थे मोस्टली दोनों में। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, अब इसका question number twenty three, twenty four, twenty four, sorry ये तो हिंदी मीडियम में आ रहे हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है? Carbon a member of group fourteen में है, large number of carbon compounds बनाता है, थ्री मिलियन की near. Why is this property not exhibited by other element? क्यों नहीं की जाती बेटा? नंबर वन क्या है? देखो ये फर्स्ट मेंबर है ग्रुप फोर्टीन का, तो इसमें क्या आएगा? Smallest size in the group and hence inter atomic force of attraction. तो इसमें क्या आएगा? नंबर वन स्मॉलेस्ट साइज है इसका, ग्रुप के अंदर सबसे स्मॉलेस्ट साइज, अगर इसको ग्रुप में आप देखोगे तो सबसे स्मॉलेस्ट साइज है and highest inter atomic force of attraction है इसमें। दूसरा, it has four valence electrons, so it require only four more electron to attain stable configuration. तो चार इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल बनाने के लिए। Due to its small size के कारण क्या है, nucleus of carbon is able to hold the shared pair of electron strongly. So small size के कारण क्या है, कार्बन का जो न्यूक्लियस है वो क्या है, जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ना बेटा, उसको स्ट्रांगली होल्ड कर सकता है ये। और लास्ट में आप क्या लिख सकते हो, the bond form by other element of the same group are weaker due to bigger. देखो इसी ग्रुप में अगर अदर, अ, एलिमेंट्स को अगर आप देखोगे तो वहाँ पे क्या आएगा, सेम ग्रुप में भी वीकर है बॉन्ड फॉर्म हो रहा है दो एलिमेंट्स के बीच में, दो एटम्स के बीच में। क्यों? Due to the bigger size of their atoms. इसका साइज छोटा था, इससे नीचे वाले एलिमेंट्स क्या है, सिलिकॉन, तो सिलिकॉन थोड़े से एलिमेंट्स के साथ, अ, कैटिनेशन सेल्फ लिंकेज करेगा, उसके बाद वहाँ पे क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे वीकर बॉन्ड बन रहा है, क्योंकि कार्बन के कंपैरिजन में सिलिकॉन का साइज क्या आ गया स्टूडेंट्स, बड़ा आ गया।
ऐसे ही देखो स्टूडेंट्स, इसमें मैं बताना भूल गई थी कि जो स्टूडेंट्स, मैं एक बार पूरा ही क्वेश्चन पेपर थोड़ा थोड़ा करवा रही हूँ आपको, लेकिन जो आपके सिलेबस में रिड्यूस्ड है वो क्वेश्चंस मत करना आप। पिछले साल उसमें तो मैंने बता दिया था, इसमें मैंने बताया नहीं है, लेकिन आपको पता ही आई होप, क्योंकि बार बार कहने की ज़रूरत ही नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पे डिफाइन जियोट्रॉपिज्म का डायग्राम बनाना था, ये आपकी बुक में भी दे रखा है जियोट्रॉपिज्म वाले का डायग्राम, कि जिस तरीके से ये इस तरीके से एक है ना पौधा सा, तो उसमें यहाँ पे आपको दिखा रखा है कि रूट्स बिल्कुल क्या है नीचे की तरफ आ रखी है इस तरीके से रूट्स, और पौधा क्या है बेटा ऊपर की तरफ जा रहा है स्टेम, तो ये क्या है पॉजिटिव और ये क्या है नेगेटिव। तो ये जो मतलब अर्थ की तरफ क्या है ये पॉजिटिव शो करा है, लेकिन शूट क्या है लाइट की तरफ पॉजिटिव, तो पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म शो कर रहा है ये। लेकिन यहाँ पे इसके डायग्राम को लेबल करना है। लेकिन जो ये शूट देखो स्टूडेंट्स, जो ये मैंने बना के दिखाया था यहाँ पे, तो इसमें जो ये रूट है ऐसे, तो इसको लेबल करके आप बताओगे ये स्टेम हो गई, ये लीव्स हो गई, यहाँ पे आप दिखा सकते हो थोड़ा थोड़ा, ये रूट हो गई। तो रूट क्या है पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, और जो ये स्टेम होगा वो क्या होगा नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। अब यहाँ पे देखो, ये आपको ये वैल्यू निकालनी है। सो क्वेश्चन नंबर 21 के बाद 22 क्या है students, for the same angle of incidence of 45 the refraction angle in two transparent medium P and Q is 20 degree and 30 degree respectively, which of the two is optically denser and why. इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा डेंसर होगा बेटा? सो मीडियम पी जो है ना बेटा, P is optically denser than Q, P ज़्यादा डेंसर होगा क्यू से। समझ में आया? Because in it the ray is bending more towards the normal, क्योंकि रे है जो है वो बेंड हो रही है ज़्यादा मोर टूवर्ड्स द नॉर्मल, ठीक है। अब देखो दूसरा क्या है, define one dioptre. One dioptre क्या होता है? One dioptre is the power of the lens whose focal length is 1 metre. दोबारा बता रही हूँ, एक डायप्टर क्या होता है बेटा, power of a lens whose focal length कितनी है, 1 मीटर। अब यहाँ पे एफ की वैल्यू निकालनी है, focal length of the lens power दे रखी है, तो हमें मालूम है कि फॉर एफ का फॉर्मूला क्या होता है students, F is equal to one by P. तो यहाँ पे वन बाई में पी की वैल्यू कितनी दे रखी है स्टूडेंट्स, 0.5, तो 0.5, तो यहाँ पे इसको कैलकुलेट करोगे तो क्या आएगा, 2 मीटर, ठीक है। Next question number 23, by placing second prism in an inverted position ठीक है। How will you use two identical glass prism so that the narrow beam of white light incident on one prism emerge out of the second prism as the white light? तो प्रिज्म को हम किस तरीके से लगाएंगे बेटा? तो हमें मालूम है एक प्रिज्म को इस तरीके से लगाया है तो दूसरा प्रिज्म क्या होगा, जस्ट इसके अपोजिट में हम लगाते हैं, ताकि जो ये वाइट लाइट जा रही है ये वापस यहाँ पे क्या होगा, इसको प्रॉपरली थोड़ा सा स्टूडेंट्स यहाँ पे मिस्टेक मत करना यहाँ पे। सो ये वापस जो इसमें जा रहा है तो ये अगेन वाइट लाइट में आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर की तरफ दिखाना है इसको वाइट लाइट में, ओके। सो ये डायरेक्शन ये इस तरीके से। सो आप हम क्या करेंगे, placing second prism in an inverted position with respect to the first prism, तभी वहाँ पे क्या आएगा क्लियरली। और इसको आप एक्सप्लेन कर देना, मैंने तो आपको थोड़ा सा ही बताया। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो बिल्कुल ईजी है, हमेशा हर बार आता है। तो when a person is suffering from both myopia and hypermetropia defect, तो उसको कंडीशन को हम क्या बोलते हैं students, presbyopia. What does it happen when, ये कब होता है बेटा, when does it happen? So gradually weakening of the ciliary muscles of the eye या diminishing flexibility of the eye lens या ड्यूरिंग ओल्ड एज, ठीक है। सी ऑप्शन में क्या है, कौन से टाइप का लेंस हम यूज़ करेंगे, name the type of lens. तो लेंस क्या होगा, बाईफोकल लेंस। तो यहाँ पे एग्जाम में क्या भी रखा था, इसको बना के दिखाओ इसका डायग्राम, बट स्टूडेंट्स ने क्या बना रखी थी, चश्मा बना के छोड़ दी थी। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आप क्या इसको इस तरीके से, ये ऐसे, और यहाँ पर ये इस तरीके से, तो ये नीचे वाला कौन सा लेंस है, कन्वेक्स, और ऊपर वाला क्या होगा बेटा, कनकेव। ये कनकेव, नीचे वाला कन्वेक्स, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25। यहाँ पे देखो ये एलॉय की डेफिनेशन पूछ रखी है, एलॉय को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, इसके एडवांटेजेस ऑफ मेकिंग एलॉय, तो ये सारा आपकी बुक में गिवन है। सो, स्टेनलेस स्टील की कंपोजिशन बतानी है, why steel performed over iron, steel iron के कंपेरिजन में हम स्टील को क्यों लेते हैं, लिस्ट टू रीज़न। सो इस बार एलॉय वाला क्वेश्चन ज़्यादातर चांसेस है कम पूछा जाए, ठीक है। लेकिन फिर भी क्योंकि फर्स्ट चैप्टर में क्या दे रखा है, वहाँ पे कुछ टॉपिक दे रखा है जिसमें एलॉय का कहीं पे पूछा जा सकता है, इसलिए एलॉय वाला टॉपिक थोड़ा सा कर लेना स्टूडेंट्स ज़रूर। नेक्स्ट यहाँ पे draw the diagram of नीट लेबल डायग्राम ये आपकी बुक के अंदर दे रखा है। Fertilization of a flower label करना है उसको। Pollen tube, male germ cell, female germ cell. Explain the process of fertilization in flower, ये प्रोसेस आपको एक्सप्लेन करना है। What happen to the ovary and the ovule after fertilization. तो हमें मालूम है स्टूडेंट्स, ओवरी किसमें कन्वर्ट हो जाती है? फ्रूट में, और ओव्यूल सीड में। So next is what is puberty, ये सब आपको एक्सप्लेन करना है। प्यूबर्टी क्या होती है, टेस्टिस, सेमिनल वेसिकल्स, इनके फंक्शंस आपको बता देना है। Where I why are testis located outside the abdominal cavity, क्यों होते हैं बेटा? क्योंकि टेस्टिस के अंदर क्या है, स्पर्म बनता है। स्पर्म को टेम्परेचर क्या चाहिए, कम चाहिए, तो बॉडी से थ्री डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम चाहिए, इसलिए वो बॉडी से आउटसाइड होते हैं। ओके, सो ये देख लेना क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन मैंने आपको दिखा दिया है। ये सॉल्व करने वाले हैं, यहाँ पे जितनी जगह नहीं है मेरे पास, मैं आंसर आपको आंसर सेंड कर दूँगी, आप उसमें से चेक कर लेना। ओके स्टूडेंट्स, सो यहाँ पे ये कंप्लीट हो गए हैं। देन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन हिंदी में आ गया है, तो देखो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थर्टी, फिर ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ठीक है। तो थर्टी वन में क्या बता रखा है यहाँ पे स्टूडेंट्स, ये देखो यहाँ पे है ट्वेंटी एट में क्लोथ स्ट्रिप है, जिसमें क्या बता रखा है यहाँ पे कि onion juice is used for testing a liquid X, the liquid X changes its odour, उसके ऑर्डर क्या हो गई, चेंज हो गई। कोई लिक्विड एक्स में उसको डिप किया था, एक cloth strip dipped in onion juice, onion juice में क्लोथ की स्ट्रिप को हमने जूस में उसमें डाला, अनियन जूस में, ताकि उसमें क्लोथ में क्या अनियन की स्मेल आने जाए। Use for testing a liquid X, उसको लिक्विड एक्स में टेस्ट करते हैं। The liquid X changes its odour, उसमें उसकी स्मेल क्या हो गई, वो चेंज हो गई। Which type of an indicator is onion juice, onion juice कौन सा टाइप का इंडिकेटर है, हमें मालूम है ऑल फैक्ट्री इंडिकेटर है। The liquid X turn blue litmus red, इसका मतलब लिक्विड एक्स क्या हो गया स्टूडेंट, दैट इज एसिड हो गया। List the observation of the liquid X which shown reacting with the following. So इसकी यहाँ पे रिएक्शन है, liquid X H C L के साथ जिंक ग्रेन्यूल के साथ रिएक्शन हो जाएगी। इसी तरीके से सॉलिड सोडियम कार्बोनेट के साथ उसकी रिएक्शन हो जाएगी बेटा। यहाँ पे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का एक एग्जांपल करके शो करना है आपको, जिसमें उसका आपने कॉपर सल्फेट को आप हीट करोगे तो उसका वाइट कलर आ जाएगा, वाइट कलर में वापस वाटर डालोगे तो क्या आ जाएगा, अगेन कलर रीगेन हो जाएगा।
सो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन और थर्टीएथ है। यहाँ तक ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। एक फुल PESTION PAPER हो गया बेटा आपका पिछले साल का ये। सो, आपका पैटर्न बिल्कुल इसी तरीके से ही है, थोड़ा बहुत माइनर चेंजेस हुआ। जो 2019 था उसमें एम सी क्यूज़ असर्शन वाले क्वेश्चंस नहीं थे, और 2019 में इसको 19 के बाद 28 में इन्वॉल्व किया था, और 21 में भी असर्शन, रीजनिंग, एम सी क्यूज़ ये सारे क्वेश्चंस आएंगे, बट इस बार एम सी क्यूज़ थोड़े और ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। सो आई होप क्लियर है सभी को स्टूडेंट्स को। So thank you students. Yes students, मैंने आपको बेटा PESTION PAPER तो पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था, ठीक है। उसके 1 मार्क्स के क्वेश्चन भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए थे, लेकिन कुछ आंसर्स जो अगर आप दोबारा भी देखना चाहते हो तो मैं आपको उनके शॉर्ट में आंसर लिख के दे रखे हैं। मैंने फुल एक्सप्लेनेशन नहीं की है ईच और एवरी क्वेश्चन की, केवल शॉर्ट में आंसर लिख के दिए ताकि आपको हिंट मिल जाए और आप उससे पूरा एक्सप्लेन कर सकते हो क्वेश्चन को, ठीक है। तो मैं ये आंसर आपको शॉर्ट में जो बना के दे रखे हैं आंसर्स सभी क्वेश्चंस के, तो देख लो एक बार। मैं यहाँ पे वैसे मैंने PESTION PAPER पे भी एक्सप्लेन कर दिए थे, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा कि आप आंसर्स देख लोगे तो दोबारा आपको हिंट मिल जाएगी। ओके, तो यहाँ पे ये सारे क्वेश्चन हैं स्टूडेंट्स, तो इस PESTION PAPER को सॉल्व कर लेना, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। और जो क्वेश्चन इस बार सिलेबस में कटा रखे हैं आपके नहीं आएगा, जो कट-, सिलेबस रिड्यूस्ड है उनको करने की ज़रूरत नहीं है आपको। Okay students, so I have explain this question was very important, sodium, calcium और मैग्नीशियम, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर ये आपके सभी क्वेश्चंस हो गए। ये देखो, ये डायग्राम नीट और क्लीन बनाना चाहिए आपको with the help of pencil. Twenty third भी आपको ये पेंसिल से ही दोनों प्रिज्म्स बनाने होंगे। ये ट्वेंटी फोर्थ, ये लास्ट सी, सी सेक्शन हो गया यहाँ पे। उसके बाद स्टूडेंट्स देखो ये सारा कंप्लीट पेपर हो गया। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर so thank you students for watching my videos.